नमस्कार, राधे राधे, जय श्री राम। मित्र बंधुओं, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मजे में होंगे। मित्रों, आज का जो हमारा वीडियो है वो अंग्रेजी अल्फ़ाबेट की जो A नाम वाले जातक हैं, जैसे अमर, अकबर, एंथनी, जो A नाम वाले लोग हैं, इनका जो आने वाला समय है यानी कि 2023, वो कैसा रहेगा, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो आपको बड़े ही ध्यान के साथ में सुनना चाहिए। तो आइए अब वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं आपके प्रेम जीवन के बारे में। मित्रों, प्रेम जीवन के दृष्टिकोण से 2023 का समय आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार रहेगा। आने वाले समय में अगर अभी तक आपके प्रेम जीवन की शुरुआत नहीं हुई है तो आप चिंता बिल्कुल भी ना करें, अगले वर्ष में आपके प्रेम जीवन की शुरुआत होगी। आने वाले समय से पहले अगर आपके प्रेम जीवन में कोई परेशानी थी, कोई समस्या थी, तो उन समस्याओं का अंत अवश्य होगा और आपका जो प्रेम जीवन है वो बहुत ज़्यादा रोमांचक और मजबूत होगा। आप में से जो भी लोग आने वाले समय में प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो आप चिंता बिल्कुल भी ना करें, प्रेम विवाह का योग 2023 में आपके लिए बन रहा है और आपकी शादी अवश्य हो सकती है। दूसरा है कैरियर। मित्रों, कैरियर के दृष्टिकोण से भी आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर, शानदार और लाजवाब होगा। आने वाले समय में आपके कैरियर के क्षेत्र में आपके समय का सपोर्ट, आपके भाग्य का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। 2023 में अगर अपने कैरियर में आप कोई बदलाव करना चाहते हैं, कोई परिवर्तन करना चाहते हैं, तो बदलाव का योग आपके पक्ष में होगा। अगर आप कोई भी परिवर्तन करते हैं तो इससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। 2023 के शुरुआत में आपके कैरियर के क्षेत्र में आपकी तरक्की बहुत ज़्यादा होगी। इसके बाद है पढ़ाई लिखाई। तो पढ़ाई लिखाई के दृष्टिकोण से 2023 का समय आपके लिए एवरेज होगा, यानी कि उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा होगा। आने वाले वक्त में आपके पढ़ाई में बहुत ज़्यादा परेशानी, बहुत ज़्यादा समस्याएं आएंगी। मित्रों, जिन चीज़ों से पढ़ाई से आपका मन दूर जाता हो, तो ऐसे वस्तुओं से, ऐसे सामानों से या ऐसे लोगों से आपको दूर हमेशा रहना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो 2023 में आपकी पढ़ाई लिखाई में आपको समस्याओं का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। आने वाले वक्त में अगर आप पढ़ाई लिखाई के कारण अपने घर से दूर जाना चाहते हैं तो दूर जाने का योग भी आपके लिए बन रहा है। इसके बाद है धन संपत्ति, यानी कि रुपया पैसा। मित्रों, पैसों के दृष्टिकोण से आपका जो समय है वो मिला जुला के ठीक रहेगा। आप पैसे कमाएंगे, परंतु आपका जो खर्च है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और आपके कमाई के साथ साथ जो आपका खर्चा है वो आपको थोड़ा बहुत परेशान अवश्य करेगा, परंतु आप चिंता न करें, अगर आपका खर्च बढ़ेगा तो आपकी जो कमाई है उसमें भी बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी होगी। मित्रों, साल के शुरुआती चार महीनों में यानी कि जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल के महीने में आपका जो फिजूल खर्ची है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसके अलावा साल के अंत में भी अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर ये तीन महीना आपके फिजूल खर्ची के दृष्टिकोण से आपके पक्ष में नहीं रहेगा। साल के मध्य में आपका जो फिजूल खर्ची है वो एवरेज होगा, ना बहुत ज़्यादा ना बहुत कम, लेकिन कुल मिलाकर सात महीना आपके फिजूल खर्ची के दृष्टिकोण से आपके पक्ष में नहीं रहेगा। जहां तक संभव हो सके अपने फिजूल खर्ची से आपको बचने का प्रयास अवश्य करना चाहिए। मित्रों, इसके बाद है आपका पारिवारिक जीवन, जो कि आपके लिए एवरेज होगा, ना बहुत ज़्यादा बेहतर ना बहुत ज़्यादा खराब। मित्रों, 2023 में संभावना है कि अपने परिवार वालों से आपको दूर रहना पड़ेगा। कुछ ऐसी परिस्थितियां बन जाएगी जिसके कारण अपने घर वालों के साथ में आप नहीं रह पाएंगे, अपने घर वालों से दूर आपको जाना पड़ेगा। तो मित्रों, यही था A नाम वाले लोगों के 2023 का फलादेश। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो नीचे में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है सारी बातें आपके सामने में स्पष्ट हो गई होगी। और अब इसके बाद जानते हैं कि 2023 में आपको कौन सा उपाय करना चाहिए। मित्रों, जहां तक संभव हो आपको बजरंगबली हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए। कम से कम मंगलवार और शनिवार के दिन आपको इनकी पूजा अवश्य करनी चाहिए। अगर संभव हो तो सातों दिन आपको पूजा करना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका जो आने वाला समय है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा मजबूत, बेहतर और शानदार होगा। मित्रों, मैं उम्मीद करता हूं अब तक आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा, Special Rashi को आपने सब्सक्राइब अवश्य कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में जय हनुमान आप कमेंट कर दीजिएगा। तो हमारी आपकी मुलाकात फिर एक नए वीडियो में होगी। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। महादेव आपका कल्याण करे। हमारी मुलाकात फिर होगी। धन्यवाद। राधे राधे। जय मिथिला।